दोस्तों, ओम नमः शिवाय। दोस्तों 24 मार्च होलिका दहन और 25 मार्च बड़ी पूर्णिमा और चंद्र ग्रहण। दोस्तों 24 मार्च की रात चुपचाप एक रुपये का सिक्का यहां रख देना, गरीबी आपके घर का रास्ता भूल जाएगी। आपके घर में सदैव भरे रहेंगे अन्न धन के भंडार और घर में होगा सदैव धन सुख संपत्ति का वास और मां लक्ष्मी का सदैव आपके ऊपर रहेगा आशीर्वाद। दोस्तों, वीडियो आगे शुरू करें उससे पहले मां लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंट्स बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिख दें, जिससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको के प्राप्त हो सके। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे समय समय पर इसी प्रकार की महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक जानकारी आप लोगों तक पहुंच सके। और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, इस होली पर महासंयोग बन रहा है, क्योंकि इस होली पर पूर्णिमा होली और चंद्र ग्रहण साथ में है। और दोस्तों, होली का जो त्योहार है यह एक ऐसा त्योहार है जिस दिन हर व्यक्ति हर प्रकार के मतभेद, अमीरी गरीबी, ऊंच नीच को भूल करके समाज में हर्ष और उल्लास के साथ इस पावन पर्व को मनाता है। होली को इसलिए भी मनाया जाता है क्योंकि बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। होली उत्सव और उल्लास से भरा हुआ त्योहार होता है। खास तौर से जितने भी भगवान विष्णु जी के भक्त होते हैं वह होली वाले दिन भगवान विष्णु जी के लिए व्रत रखते हैं। पूरे दिन उनके लिए विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं ताकि उनको भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद मिल सके। आपकी जानकारी के लिए बता दो, 140 वर्षों बाद आया है ऐसा अद्भुत सुनहरा मौका। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, 25 मार्च को होली का पावन पर्व पड़ने जा रहा है और इसी दिन माह चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार ऐसा अद्भुत समय पूरे 250 वर्षों बाद आया है। इस दिन कुल बावन तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, इंद्र योग, चंद्र योग, नक्षत्र योग, सतलज योग जैसे बावन तरीके के योग बन रहे हैं। दोस्तों, वेद पुराणों के अनुसार होली के दिन ही लक्ष्मी जयंती भी मनाई जाती है। लक्ष्मी जयंती वही दिन है जिस दिन अगर माता लक्ष्मी जी की कोई भी व्यक्ति पूजा पाठ कर लेता है तो माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से उस व्यक्ति की गरीबी, परेशानी और दिक्कतें हमेशा के लिए खत्म हो जाती हैं। अगर आप अभी तक अपनी गरीबी से परेशान थे, आपके जीवन में धन आना बंद हो गया था, दरिद्रता आपके पीछे पड़ी हुई थी या आपकी कैसे भी परेशानी है, एक रुपए का उपाय करने के बाद माता लक्ष्मी जी अपने दोनों हाथों से आपके ऊपर इस प्रकार से अपनी कृपा बरसाई बरसाएंगे, जिसके बाद आपके जीवन का हर कष्ट का निवारण तुरंत के तुरंत हो जाएगा, जिसकी गारंटी हमारा चैनल प्राचीन जानकारी आपको स्टाम्प पेपर पर लिखकर दे सकता है।
दोस्तों, यह एक रुपए का सभी उपाय आपको होलिका दहन वाले दिन करना है। दोस्तों, हर इंसान आज के दौर में पैसों के लिए सुबह से रात तक भागता रहता है। आज का समय महंगाई का है और इस दौर में एक उपाय ऐसा है जो आपको धनी बना सकता है। यहां दोस्तों आपको बता दें कि सिक्के को धन का प्रतीक माना जाता है। यही वजह है कि सिक्के का प्रयोग पूजा पाठ में किया जाता है। सिक्का सिर्फ किस्मत ही नहीं बल्कि नकारात्मक ऊर्जा को हटाकर हर रोग से मुक्ति दिलाता है। एक रुपए के सिक्के का यह टोटका आपको अमीर बना सकता है। यह थोड़ा अजीब जरूर है, लेकिन एक बार कर लिया तो कारगर साबित जरूर हो सकता है। अगर आपके पास एक रुपए का पुराना सिक्का है तो आप भी अमीर बन सकते हैं। जो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले ही एक ऐसा उपाय जिससे आप बहुत जल्द धनी बन सकते हैं। सिर्फ एक रुपए का सिक्का आपकी किस्मत पलट देगा। एक से एक परसेंट एक रुपए के सिक्के से। अगर आप 24 मार्च होलिका दहन की रात यह उपाय करेंगे तो आप अमीर बन सकते हैं। तो आइए जानते हैं आखिर यह उपाय आपको किस प्रकार कैसे करना है। जो दोस्तों आपको बता दें कि एक रुपये के सिक्के के साथ यह आसान उपाय आपको मालाबार बना सकता है। सबसे पहले आप एक रुपये के सिक्के के ऊपर सिंदूर से अपने नाम का पहला अक्षर लिख दे और इस सिक्के को 24 मार्च होलिका दहन की रात को, यानी कि रात के समय अपनी छत पर ले जाएं, अपने घर की छत के ऊपर रख दे। दोस्तों, अपने घर की छत के ऊपर सिक्के को रखते हुए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जिस तरह आपने अपने नाम का पहला अक्षर लिखा है वो हिस्सा आसमान की तरफ होना चाहिए, ताकि रात उजाला उस सिक्के पर पड़ सके। आपके नाम के पहले अक्षर पर पड़े आपको बता दें कि यही उजाला आपकी किस्मत में छाए अंधेरे को दूर कर देगा। रात भर के बाद इस सिक्के को आपको वापस ले आए और फिर लाल कपड़े में बांधकर अपने बटुए में रख लें, या फिर जहां पर आप धन रखते हैं वहां रख लें। यह सिक्का आपको हमेशा धन की वृद्धि करता रहेगा और यही सिक्के से आपके पास हमेशा पैसों से भरा रहेगा। और साथ ही साथ अगर आप अपने घर की आर्थिक स्थिति को और मजबूत बनाना चाहते हैं तो आप रात को अपने घर में भगवान के सामने एक चौकी रखें। जब उसकी भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के सामने आपको एक चौकी रखनी है। इस चौकी पर पानी से भरा हुआ एक कलश स्थापित करें। कलश पर केसर से स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं और फिर इस कलश में एक रुपए का सिक्का रख लें और फिर हर रोज इस कलश की विधिवत पूजा करें। ऐसा माना जाता है कि इसी पूजा से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में आर्थिक तंगी है वह भी दूर होती है और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके घर में सदैव अन्न धन का भंडार बना रहता है और मां लक्ष्मी की सदैव आपके ऊपर कृपा रहती है। साथ ही साथ हर कोई अपने घर की आर्थिक तंगी को दूर करना चाहता है और इसी के लिए दिन रात मेहनत भी करता है। और अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो आप अपने घर के पूजा वाले स्थान पर होली दहन के दिन तांबे या फिर पीतल का एक कलश स्थापित करें। इस कलश में आप चाहें तो चावल से भर लें या दुर्वा भर ले, जो भी आपके पास मौजूद हो वे इसमें आप भर सकते हैं। इसके बाद इसमें आप एक रुपये का सिक्का डाल दें और इसकी विधिवत पूजा करें। ऐसा माना जाता है कि धन की देवी मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती है। और फिर जो आपने इसमें दुर्गा घास रखी है या चावल रखे हैं, उनमें से थोड़े से चावल लेकर या दूर्वा घास लेकर एक रुपए के सिक्कों को लेकर लाल कपड़े में बांधकर आपका जहां धन रहता है उस स्थान पर रख दे या फिर अपने पर्स में रख लें। इससे धन दौलत से भरा रहेगा, घर में कभी पैसों की कमी नहीं रहेगी, आपका पर्स कभी खाली नहीं रहेगा और घर में भी धन की वृद्धि होगी। और साथ साथ श्री यंत्र से मां लक्ष्मी को खुश करने के लिए आपको चांदी की एक कलश पर प्लेट रखें। अगर यह प्लेट भी चांदी की हो तो ज्यादा अच्छा होगा। इस प्लेट पर आप एक रुपए का सिक्का रखें और उस पर कुमकुम का टीका लगाएं। अब इसके ऊपर चावल के कुछ दाने डालें। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में धन की वर्षा होने लगती है। और साथ ही साथ आप एक रुपए के सिक्के को मां लक्ष्मी के चरणों में रखें। अब इसकी विधिवत पूजा करें। अब पूजन के बाद इस एक रुपए के सिक्के को आप अपने घर की छत पर ले जाएं और बीचों बीच रख दें। अब आप इसके पास एक दीपक जलाकर रख दें और उसे रात भर वहीं रहने दें। अब आप अगली सुबह इस सिक्के को ले आए, जहां पर धनन रखा रहता है वहां रख लें या फिर आप अपने पर्स में रख लें। ऐसा करने से धन का अनावश्यक खर्च भी कम होगा और आपके घर में धन की वृद्धि होने लगेगी। साथ ही साथ आप अपने घर के चारों दिशाओं में अलग दीपक जलाएं। इन सभी दीपक में सरसों का तेल डालें। साथ ही साथ आप एक रुपए का सिक्का भी इन चारों दीपक में डाल देना है। अब आप इन्हें जलते रहने दें जब तक यह जो जलते रहे और अगली सुबह इनको रख लें, अपने पास अपने पर्स में रखें या फिर आप अपने धंधे, बिजनेस या दुकान वाले स्थान पर रख लें। इससे आपके धन की वृद्धि होने लगेगी। साथ साथ अगर आपके पास पैसा नहीं टिकता है तो आप मां लक्ष्मी के पास एक रुपए का सिक्का चढ़ाएं। अब पूजन के बाद लाल रेशमी कपड़े में लपेटकर आप इस सिक्के को तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से लक्ष्मी आपके घर में वास करती है और धन की आपके घर में वृद्धि होने लगती है। या दोस्तों, साथ ही साथ आप यह उपाय जरूर करें कि चांदी की डिब्बी में थोड़ा नाग केसर और एक रुपए का सिक्का रखें। इसके बाद आप इसे डिब्बी को कुछ देर के लिए मां लक्ष्मी के पास रखने के बाद अपने घर के किचन में रखे। जब रसोई घर में आपको रख देना है। ऐसा करने से आपके घर में मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगी। साथ ही साथ यदि पैसा नहीं दिखता है तो आप ये उपाय भी कर सकते हैं कि आप एक लाल रेशमी कपड़े में एक रुपये का सिक्का और एक पीली कौड़ी बांधकर घर में आप रख दें। इसको अपने घर के पूजा स्थान पर रख दें। ऐसा करने से जो पैसा नहीं दिखता है वे पैसा आपका दिखने लगेगा। जब उसको मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आपको देवी लक्ष्मी को चढ़ाया।
सिंदूर एक रुपए के सिक्के पर लगाएं। अब इस सिक्के को अपने धन रखने वाले स्थान पर रखें। अब रोजाना इसे धूप बत्ती दिखाई, ऐसा करने से भी धन की वृद्धि आपके घर में होने लगेगी। साथ ही साथ घर में धन धान्य की वृद्धि के लिए मां लक्ष्मी के पास चांदी का एक सिक्का रखें। अब इसकी रोजाना विधिवत पूजा करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में हमेशा धन सुख संपत्ति का वास रहेगा। साथ ही साथ आप यह उपाय जरूर करें कि एक रुपए का सिक्का किसी किन्नर से लाकर अपनी तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से भी आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। साथ ही साथ आप यह एक विशेष उपाय जरूर कर लें कि आप मां लक्ष्मी को एक रुपए के सिक्कों और पांच कोड़ियां लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के पूजा स्थान पर मां लक्ष्मी के पास रखें। या दोस्तों, ऐसा करने से भाग्य उन्नति होती है और आपका भाग्य चमकने लगता है। आपको अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने लगती है। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होगी और आपका घर हमेशा धन सुख संपत्ति से बना रहेगा। दोस्तों, यह थे एक रुपए से जुड़े महत्वपूर्ण और अचूक उपाय जिन्हें आप होलिका दहन की रात करते हैं तो आपके जीवन में तमाम प्रकार की परेशानी खत्म हो जाएंगी। कहें कि गरीबी आपके घर का रास्ता ही भूल जाएगी। माता लक्ष्मी की कृपा से सिर्फ आपको धन सुख संपत्ति की प्राप्ति होगी और मां लक्ष्मी आपके घर में वास करेंगी। यह एक ऐसा उपाय है जो आप किसी भी पंडित से पूछेंगे तो वह आपको जरूर बताएगा। दोस्तों, शास्त्रीय जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। धन्यवाद।